Hello everyone, welcome to Gagan's Virtual Classroom. तो ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए है जिन्होंने चंडीगढ़ के गवर्नमेंट स्कूल्स में क्लास 11th में एडमिशन लेनी है फॉर द सेशन 2022-2023। तो जैसे कि टेंथ क्लास का सीबीएसई का रिज़ल्ट आउट हो चुका है, तो इसी के बेसिस पर अब आपकी 11th क्लास में एडमिशन होनी है। तो वो स्टूडेंट्स जो अप्लाई करना चाहते हैं चंडीगढ़ के गवर्नमेंट स्कूल्स में, क्या प्रोसेस रहेगा और ये कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, इस सब के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट की, जो कि है www.chdeducation.gov.in। तो ये एजुकेशन डिपार्टमेंट की चंडीगढ़ की ऑफिशियल वेबसाइट है। सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मिलती है। वैसे आपको यह इस वीडियो में इन्फॉर्मेशन बताई जाएगी, लेकिन कोई भी सोशल मीडिया पर आपको इन्फॉर्मेशन मिले उसको कंफर्म करने के लिए आप चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट ज़रूर चेक करें। अब हम बात करेंगे चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो एडमिशन प्रोसेस है उसके बारे में। तो 40 गवर्नमेंट सीनियर सेकेंडरी स्कूल्स हैं जिसके लिए टेंथ क्लास से जो पास आउट हुए हैं स्टूडेंट्स वो अप्लाई करेंगे एडमिशन के लिए, और ये सारा ही प्रोसेस ऑनलाइन रहेगा। आपको जो एप्लीकेशन फिल करनी है, जो फॉर्म सबमिट करना है, सभी कुछ ऑनलाइन है। स्कूल में जाने की ज़रूरत नहीं है, ना ही डिपार्टमेंट में जाने की। सारा प्रोसेस ऑनलाइन होता है एडमिशन का। एंड मोड ऑफ पेमेंट भी ऑनलाइन ही रहती है। जो रजिस्ट्रेशन फ़ीस है वो भी हम ऑनलाइन ही पे करते हैं। तो सिलेक्शन कैसे होती है, ये आपके टेंथ क्लास के मार्क्स के बेसिस पर होती है कि आपके कितने मार्क्स आए हैं। इसके अलावा स्ट्रीम प्रेफरेंस क्या आपने फिल की है, कौन सी स्ट्रीम आपने सिलेक्ट की है, आर्ट्स, साइंस या social science, and availability of seats पर भी डिपेंड करता है कि आपने जो स्ट्रीम ली है उसकी, जिस स्कूल में आपने प्रेफरेंस फिल की है उस स्कूल में कितनी सीट्स हैं, आपसे ज़्यादा परसेंटेज वाले स्टूडेंट्स कितने हैं जिन्होंने सेम स्ट्रीम और सेम स्कूल ऑप्ट किया है। तो इन सब बातों पे डिपेंड करता है सिलेक्शन प्रोसेस। तो आपने बहुत ध्यान से अपना फिल करना है प्रेफरेंस कि आप कौन से स्ट्रीम में, कौन से स्कूल में एडमिशन लेना चाहते हैं। नेक्स्ट प्रोसेस क्या रहेगा, तो एडमिशन के लिए सबसे पहले ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आउट होते हैं। वो चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल साइट पर ही अवेलेबल होते हैं। तो वहाँ पर जाकर आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना होता है।
फिर आपको वहाँ पर ये भी पता लग जाता है कि लास्ट डेट क्या है एप्लीकेशन सबमिट करने की, तो वो लास्ट डेट से पहले पहले हमने एप्लीकेशन को सबमिट कर देना होता है। जब हम एप्लीकेशन सबमिट कर देते हैं, अपनी प्रेफरेंसेस बता देते हैं कि हम कौन से स्कूल में किस स्ट्रीम में एडमिशन लेना चाहते हैं, उसके बाद सिलेक्शन होता है और उसकी लिस्ट डिस्प्ले की जाती है डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही, जहाँ पे बताया जाता है कि आपको कौन सी सीट अलॉट हुई है, किस स्कूल में किस स्ट्रीम में आपको सीट अलॉट हुई है। उसके बाद आपको टाइम दिया जाता है सबमिशन ऑफ ऑब्जेक्शंस के लिए कि अगर किसी को कोई ऑब्जेक्शन है या कोई आ, कुछ मिस्टेक हुई है वो करेक्ट करवानी है तो उसके लिए आपको टाइम दिया जाता है। नेक्स्ट, आपकी ऑब्जेक्शंस क्लियर करने के बाद फिर final list of allotment of seats display की जाती है, फाइनल लिस्ट जारी की जाती है। ये भी चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट पर ही डिस्प्ले होती है। उसके बाद जब फाइनल लिस्ट आ जाती है फिर हमने अपनी फ़ी डिपॉजिट करनी होती है एंड डॉक्यूमेंट सबमिट करने होते हैं उस स्कूल में जहाँ जो हमें अलॉट हुआ है। तो ये जो फ़ी डिपॉजिट है ये फाइनल जब आपको एडमिशन मिल जाती है वहाँ पर जब फ़ी आपने डिपॉजिट करवानी है उस फ़ी की बात हो रही है। जो स्टार्टिंग वाली फ़ी थी वो आपकी रजिस्ट्रेशन फ़ी है जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने टाइम आपने सबमिट करवानी है, डिपॉजिट करवानी है, वो रजिस्ट्रेशन फ़ी है। एंड ये है आपको जो स्कूल में डिपॉजिट करवानी है आफ्टर एडमिशन, जब आपको स्कूल और स्ट्रीम अलॉट हो जाते हैं तो वहाँ पर आपने फ़ी डिपॉजिट करवानी है प्लस अपने डॉक्यूमेंट सबमिट करने हैं, हार्ड कॉपी आपने स्कूल में जाकर देनी है। तो इसके बिना आपकी एडमिशन फाइनल नहीं होगी अगर आप ये लास्ट वाला स्टेप कंप्लीट नहीं करते हैं। एंड फिर अगर टाइम रहते आपने नहीं कंप्लीट किया तो वो सीट आगे किसी को भी नेक्स्ट काउंसलिंग में दी जा सकती है। तो इसीलिए सारे ही स्टेप्स हमने ध्यान में रखने हैं एडमिशन करते टाइम। तो अब हम बात करेंगे कि ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन कैसे करनी है एंड ऑनलाइन पेमेंट कैसे करते हैं। तो इसकी वीडियो आपके साथ पहले भी शेयर की गई थी, तो ये कुछ साल पुरानी वीडियो है लेकिन प्रोसेस ऑलमोस्ट सेम रहता है, इसीलिए आप उस वीडियो को देख सकते हैं, पहले से ही अपनी तैयारी कर सकते हैं और ये जान सकते हैं कि आपको कौन से डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ सकती है एडमिशन के लिए। तो ये मैं आपको जो लिंक है वो इस वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में शेयर कर दूंगी। और ये बात ध्यान रखना कि ये जो वीडियो है ये क्योंकि पुरानी है, पहले सालों की है, तो इसमें जो डेट्स मेंशन्ड होंगी उस पर आपने ध्यान नहीं देना है, because अभी जो है प्रोस्पेक्टस आउट नहीं हुआ है। तो जब चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट इस साल का, इस सेशन का प्रोस्पेक्टस आउट करेगा उसमें डेट्स मेंशन होंगी, तो आपने उसके अकॉर्डिंग चलना है।
लेकिन प्रोसेस ऑलमोस्ट सिमिलर रहता है। अगर फिर भी चेंजेस हुए तो फिर उसके बारे में एक और वीडियो बनाकर बता दिया जाएगा, बट फॉर द टाइमिंग आप उस वीडियो को देखकर जान सकते हैं कि किस तरह का प्रोसेस होता है। एंड ऑनलाइन पेमेंट कैसे करनी है वो वाली वीडियो भी, उसका लिंक भी इसी वीडियो में शेयर कर दिया जाएगा। और आपको एक बार फिर से बता दूं कि चंडीगढ़ एजुकेशन डिपार्टमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट है www.chdeducation.gov.in। तो यहाँ पर जाकर आप चेक कर सकते हैं जब प्रोस्पेक्टस आउट हो जाए, क्योंकि अभी तक प्रोस्पेक्टस आउट नहीं हुआ है, लेकिन आप टाइम टू टाइम यहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं कि जैसे ही प्रोस्पेक्टस आउट होता है आप अपनी एडमिशन का प्रोसेस स्टार्ट कर सकते हैं। एंड प्रोसेस कैसे करना है वो अगेन आपको जो है कमेंट सेक्शन में लिंक शेयर कर दिया जाएगा उस वीडियो का, वो आप वीडियो देखकर अभी से तैयारी कर सकते हैं। So all the best students.